नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज चर्चा कर रहा हूँ दिसंबर में 18 तारीख और 28 तारीख को होने वाले दो चरणों में नगर निकाय चुनाव की बिहार में। कल फिर एक पिटिशनर सुनील कुमार के द्वारा दायर केस में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में एक आदेश पारित किया, जिसके पैरा फोर में इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस कमीशन की चर्चा है। लेकिन बिहार के राज्यसभा सदस्य बिहार से और डिप्टी सीएम रहे बीजेपी नेता श्री सुशील कुमार मोदी जी ने इसे एक अटैक के रूप में उन्होंने लिया ऑनरेबल सीएम बिहार श्री नीतीश कुमार जी पर। और उन्होंने पहले भी प्रयास किया है, उनकी पार्टी के श्री सम्राट चौधरी जी सहित कई नेताओं ने प्रयास किया कि बार बार अति पिछड़ों में एक कन्फ्यूजन पैदा किया जाए, भ्रम की स्थिति पैदा की जाए कि श्री नीतीश कुमार जी अति पिछड़ों के हितैषी नहीं है। काश वे इस भ्रम को फैलाने में सफल होते। मैं श्री मोदी जी सहित अन्य बीजेपी नेताओं से आज कहना चाहूँगा कि आप लोग कुछ भी प्रयास कर लें, बिहार की जो सामाजिक न्याय की जनता है, चाहे वो SC हो, ST हो, EBC हो, बीसी हो, अल्पसंख्यक हो और महिलाएं हों, वो आपके भरमाने से भ्रम में नहीं आने वाले हैं। सभी लोग जानते हैं कि बिहार की धरती पर समाजवादियों और साम्यवादियों ने बहुत प्रभाव छोड़ा है और यहाँ पे जननायक कर्पूरी ठाकुर जैसे व्यक्ति हुए जिन्होंने सामाजिक न्याय के रूप के लिए बहुत काम किया। श्री लालू प्रसाद यादव जी भले केस में फंस गए हों, लेकिन उन्हें हमेशा याद किया जाएगा कि कर्पूरी जी की विरासत को आगे बढ़ाते हुए उन्होंने सामाजिक न्याय के कमजोर वर्ग के लोगों को आवाज़ देने का काम किया। और जब श्री नीतीश कुमार जी सत्ता में आए, यद्यपि उनकी लंबे समय तक साझेदार रही है भारतीय जनता पार्टी, लेकिन नीतीश कुमार जी ने कभी भी अपने समाजवादी व्यूज से समझौता नहीं किया और जो सामाजिक सद्भाव होना चाहिए उस पर, उस राह पर चलते रहे, विकास का काम करते रहे। और सामाजिक न्याय के लोगों के हित में उन्होंने जितना काम किया है, चाहे वो नगर निकाय हो, ग्रामीण निकाय हो, उसमें प्रतिनिधित्व का सवाल हो SC, ST, EBC का, या पिछड़े अति पिछड़े अनुसूचित जाति जनजाति के लिए जो छात्रावास की सुविधाएं हैं, प्रोत्साहन योजना है, छात्रवृत्ति है, छात्रावास है, इन सभी के क्षेत्रों में इन्होंने जितना काम किया है ये हमेशा याद किया जाएगा। साथ ही अति पिछड़ा वर्ग के लिए जो 21 प्रतिशत न्यायपालिका में आरक्षण है लोअर जुडिशियरी में और 12 प्रतिशत पिछड़ों के लिए, यह बहुत ही महत्वपूर्ण then है। मैं आज ये चर्चा करना चाहूँगा नगर निकाय चुनाव की कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जो S L P C number बीस आठ सौ सतहत्तर ऑब्लिक दो हज़ार बाईस को आदेश पारित किया है, मैं समझता हूँ कि जो आदेश है उसमें एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस कमीशन की बात नहीं है। जो कल मैंने देखा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री ललन सिंह जी ने भी इसको स्पष्ट किया है। श्री सुनील कुमार जी कौन हैं, इनकी भी जरूर पहचान होनी चाहिए कि आखिर बार बार यह नगर निकाय चुनाव में आरक्षण के मुद्दे पर क्यों पेंच फंसाने का प्रयास कर रहे हैं। क्या इनका कोई छुपा हुआ एजेंडा है या कोई ऐसे हैं तत्व जो चाहते हैं कि किसी न किसी ढंग से अति पिछड़े वर्ग का आरक्षण नहीं मिले, जो अच्छी चीज़ नहीं है। बिहार की जनता यह चाहेगी कि श्री श्री सुशील कुमार मोदी जी सहित भारतीय जनता पार्टी के सभी नेताओं को चाहिए कि जो प्रतिनिधित्व का सवाल है नगर निकाय में, नगर पंचायत, नगर परिषद, नगर निगमों में पूर्व की तरह जो दो हज़ार छः ईस्वी से लागू है, ये से इस चुनाव में भी लागू होना चाहिए और इसमें उन्हें बिहार सरकार का सहयोग करना चाहिए। अगर केस हाई कोर्ट में होता है या ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में होता है, उसमें भी सरकार की मदद करनी चाहिए। झूठ मूठ का इस मामले को लंबा खींचने से बिहार की जनता में, खासकर सामाजिक न्याय के लोगों में अच्छा संदेश इसका नहीं जा रहा है। खुशी की बात यह है कि दिनांक तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस को बिहार राज्य निर्वाचन आयोग ने जो डेडिकेटेड कमीशन का अधिकार मिला एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस कमीशन को बिहार में, उनके रिपोर्ट के आधार पर उन्होंने जो स्थगित चुनाव थे नगर निकाय के, उनका प्रोग्राम जारी कर दिया। 18 दिसंबर 28 दिसंबर को दो चरणों में चुनाव है और ये इसमें SC, ST और EBC के आरक्षण के साथ, और जो महिलाओं का आरक्षण है 50% वो भी है। हम लोग ये उम्मीद करते हैं कि ये चुनाव निर्विघ्न तौर पर शांतिपूर्वक संपन्न हो जाएगा और जो समाज का कमज़ोर तबका है, जो बिना आरक्षण के अच्छी संख्या में अपनी प्रतिनिधित्व अपनी आबादी के अनुसार नहीं प्राप्त कर सकता है, उनके लिए ये बहुत बड़ी चीज़ है। और इसे हर हाल में सहयोग करना चाहिए। और एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस कमीशन में जो अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति हुई उस पर भी कोई सवाल नहीं उठना चाहिए। और जो एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस बिहार में पहले से गठित है, उनके जो अधिकार हैं उन पर भी सवाल उठाकर हम जो उस कमीशन के अध्यक्ष हैं और उनके सदस्य हैं उन पर सवाल उठा रहे हैं। ऐसा होना नहीं चाहिए। और इसका संदेश पूरे राज्य की अति पिछड़ी आबादी में आप अजीब तरह का जाएगा कि कुछ लोग क्यों अत्यंत पिछड़ा वर्ग आयोग पर प्रश्न उठा रहे हैं, क्योंकि जो लोग इस पर प्रश्न उठा रहे हैं वो कल पिछड़ा वर्ग आयोग पर प्रश्न उठाएंगे, उनके फॉर्मेशन पे, वो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति या अल्पसंख्यकों के जो वेलफेयर के लिए कमीशन है उन पर भी प्रश्न उठा सकते हैं। ये नहीं होना चाहिए। सबको मिलकर बिहार को आगे बढ़ाने के लिए और जो पिछड़ी हुई आबादी है उनके सही प्रतिनिधित्व के लिए सहयोग करना चाहिए। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को अवश्य टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय हिंद।